हेलो दोस्तों, नमस्ते। Study with mk classes पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। विद्यार्थियों, अगर आप भी बेरोजगार हो और आपको job की सख्त नीड है तो आपके लिए एक वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। क्या इसमें आयु सीमा रखी गई है, कौन विद्यार्थी आवेदन कर सकता है, क्या इसकी चयन प्रक्रिया रहने वाली है, संपूर्ण प्रक्रिया आपको इस वीडियो के अंदर यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना है दोस्तों, तभी आपको सारी जानकारी समझ में आएगी। और इसमें मेल फीमेल कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन के पात्र रहेंगे दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों, इसके आवेदन भी जो है ऑनलाइन यहाँ पर स्टार्ट हो गए हैं, तो आपको कैसे आवेदन करना है, क्या प्रक्रिया रहेगी, आवेदन जो फॉर्म है वो कैसे भरना है, सारी चीजें मैं बताऊंगा। तो पहले वीडियो को आप लाइक कर लीजिएगा और नए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो इसकी विज्ञप्ति है दोस्तों, ये इस telegram चैनल पर मैं आपको भेज दूंगा। यहां से आप जो है विज्ञप्ति पूरी पढ़ सकते हो, पूरी प्राप्त कर सकते हो। Study with mk के नाम से telegram में जाके सर्च करोगे, वहां पर इसका पूरा नोटिफिकेशन भेज दूंगा और इसका जो फॉर्म है वो भी भेज दूंगा आपको, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख लीजिएगा दोस्तों, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। आराम से आप जो है ध्यानपूर्वक इन चीजों को देखिएगा। ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है ग्यारह सात दो हजार चौबीस को, ठीक है दोस्तों। कब जारी हुआ है? ग्यारह सात दो हजार चौबीस को। विज्ञप्ति आप यहाँ पर देख सकते हो। जो इसके अंदर वैकेंसीज है दोस्तों वो कौन सी है वो आपको यहाँ पर दिखाना चाहूंगा मैं। वैकेंसीज है ब्लॉक संसाधन व्यक्ति की, यानी नरेगा के अंदर जो है ये वैकेंसीज आपकी निकाली गई है, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो सौ पोस्ट है इसके अंदर। कितनी है? सौ पोस्ट है। और योग्यता क्या है इसमें? स्नातक रखी गई है। साथ में दोस्तों तकनीकी योग्यता की बात करें तो आपके पास में आरकेसीएल आरएससीआईटी का जो प्रमाण पत्र है वो होना चाहिए, यानी आपने आरएससीआईटी कर रखा है और स्नातक आपने कर रखी है तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट इसके अंदर जो है पात्र रखते हैं फॉर्म भरने के, ठीक है। अब आयु सीमा की बात करते हैं, इक्कीस से चौसठ वर्ष आपकी आयु सीमा होनी चाहिए, ठीक है ना। इक्कीस वर्ष से लेकर चौसठ वर्ष तक का कैंडिडेट इसमें फॉर्म भरने का पात्र है भाई, ठीक है। बात करते हैं अंतिम तिथि तीस सात दो हजार चौबीस तक आप इसका फॉर्म भर सकते हो। अभी मैं पूरी चीजें बताऊंगा कैसे फॉर्म भरना है, किस तरीके से फॉर्म आप भेज सकते हो, यहाँ पर कितना शुल्क लगेगा और क्या डिटेल है, कैसे आपका सिलेक्शन होगा, सारी चीजें। अगर आप बेरोजगार और वास्तव में आपको job की नीड है तो भाई आप इसको कर सकते हो। और ये जो वैकेंसीज है दोस्तों, ये संविदा पर आधारित है, आप सभी को पता है। इसमें जो वेतन आपको मिलने वाला है पांच सौ रुपए प्रति दिवस आपको यहाँ पर मिलेगा। यानी दोस्तों आप अगर बीस दिन काम करते हो तो आपको यहाँ पर दस हजार रुपए मिल जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा आप तीस दिन काम करते हो तो पंद्रह हजार रुपए, अधिकतम पंद्रह हजार रुपए तक आपको मानदेय इसके अंदर मिल सकता है। समझ में आ गई बात? चलिए आगे देखते हैं दोस्तों कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, कहां आपको job लोकेशन रहेगी इसके अंदर, सारी चीजें। अब यहाँ पर देख लीजिएगा, ऑनलाइन जो इसका फॉर्म है दोस्तों वो आपको यहाँ से भी आप Download कर सकते हो, ये वेबसाइट है इनकी। और अगर आप हमारा telegram चैनल आपने ज्वाइन कर रखा है या अभी तक नहीं किया है, Study With mk के नाम से है, telegram में जाके सर्च करोगे वहां पर भी पूरा फॉर्म मैं भेज दूंगा और ये विज्ञप्ति भी आपको वहां पर भेज दूंगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा, जो इसके अंदर आपको ऑनलाइन आवेदन भेजना है वो कहाँ भेजना है दोस्तों, ये इनकी मेल आईडी है। इस मेल आईडी पर आपको जो है आवेदन भेजना है। जैसे आपके डॉक्यूमेंट हो गए वो और जो आपका आवेदन पत्र भरोगे वो, और उसके साथ में जो यहाँ पर सौ रुपए का शुल्क लगेगा एसबीआई बैंक में ये खाता संख्या इसमें जमा करवा के जो वहाँ से आपको जो है रसीद दी जाएगी, डिपॉजिट जो आप पैसे करवाते हो उसकी रसीद दी जाती है, उसको इसके साथ में अटैच करके यहाँ पर मेल करना है आपको, PDF में स्कैन करके इस मेल आईडी पे मेल कर देना, आपका फॉर्म यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर जो है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, इनको नियमानुसार यहाँ पर छूट भी दी गई है। तो अधिकतम जो है यहाँ पर सौ रुपये शुल्क रखा गया है, यानी सौ रुपये लगेंगे, बाकी जो कैंडिडेट है उनको यहाँ पर फीस में छूट दी गई है, तो ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर बात करना चाहूंगा मैं आगे जो इसमें पात्रता, आयु, शैक्षणिक योग्यता वो आपको मैंने बता दी है कि इसके अंदर जो है आपकी पात्रता और शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, वो सारी चीजें मैंने आपको बता दिया। आरएससीआईटी और स्नातक आपके पास में होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर चयन प्रक्रिया की बात करते हैं तो यहाँ पर देख लीजिएगा चयन प्रक्रिया क्या इसमें रहने वाली है। सबसे पहले दोस्तों इसमें अगर ज्यादा कैंडिडेट आते हैं, कहने का मतलब अगर कैंडिडेट ज्यादा आते हैं तो ये आपसे लिखित परीक्षा भी आयोजित करवा सकते हैं, जिसमें साठ प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, ठीक है। और अगर कैंडिडेट कम रहते हैं तो यहाँ पर जो है मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, उसी के आधार पर आपका चयन होगा। आपके जो डॉक्यूमेंट्स है उनके आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, उस पर आपका चयन होगा। अगर आपके पास में और भी कोई अनुभव प्रमाण पत्र वगैरह है तो वो सब आप अटैच करके भेज दीजिएगा, ठीक है। समझ में आ गई बात। बाकी ग्रेजुएशन, आरएससीआईटी और जो आप फीस जमा करवाओगे सौ रुपए उसकी रसीद, ये तीनों तो कंपलसरी है। इसके अलावा और भी कोई प्रमाण पत्र वगैरह है तो आप भेज सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो इसमें बता रखा है सारी चीजें जो है यहाँ पर ग्रामीण विकास संबंधी योजनाओं तथा महात्मा गांधी नरेगा, प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण आदि अन्य योजनाओं के लाभार्थी परिवारों के मुखिया अथवा सदस्यों को प्राथमिकता दी जाएगी। यानी दोस्तों अगर आपने ग्रामीण विकास संबंधी योजना था महात्मा गांधी नरेगा, प्रधानमंत्री आवास योजना, इनसे अगर आपने लाभ प्राप्त किया इन योजनाओं का, तो इनके सदस्य अगर आवेदन करते हैं तो इनको प्रायोरिटी दी जाएगी। यानी दोस्तों आपके कोई भी परिवारजन अगर नरेगा में job करते हैं, नरेगा में जाते हैं, या फिर उनको प्रधानमंत्री आवास योजना का जो यहाँ पर घर मिला हुआ है, या फिर और भी कोई योजनाएं हैं, अगर उनका लाभ मिला हुआ है तो वो अगर आवेदन करेंगे तो उनको यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। ये बात भी इसमें बता रखी है, ठीक है। तो कहने का मतलब दोस्तों ये जिनको job की नीड है वो यहाँ पर ये फॉर्म भर सकता है। भाई अगर बेरोजगार है, कुछ नहीं कर रहा है, पैसों की कमी है, तंगी है, पढ़ाई नहीं कर पा रहा है, तो यहाँ पर ये फॉर्म भर के कुछ पैसे अर्न कर सकते हो आप। कहने का मतलब दोस्तों यहाँ पर जो है संविदा आधारित वैकेंसी है, मानदेय आपको मिलने वाला है। रेगुलर इसमें एक साल तक आपको रखा जाएगा, आगे हो सकता है आपको रखे या नहीं रखे, जितने दिन आपसे काम करवाएंगे उतने रुपए आपको यहाँ पर दिए जाएंगे, ठीक है। अब आप देख सकते हो मेरिट सूची वगैरह सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। अब इसके अलावा जो इसका फॉर्म है वो आपको कैसे भरना है वो आपको यहाँ पर मैं दिखाना चाहूंगा। ये इसका आवेदन पत्र है, ठीक है। ये आवेदन पत्र मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर जिला लिखना आपको, और यहाँ पर जो है इसमें आपका नाम लिखना है, जन्म डेट आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। इसके अलावा पिता का नाम लिख सकते हो, ठीक है ना। अगर कोई विवाहित है तो पति का नाम लिख सकती है, ठीक है। माता का नाम आप लिख सकते हो, विवाहित की स्थिति आप लिख सकते हो, आपका जो कैटेगरी है, वर्ग है वो लिख सकते हो, वार्षिक आय, मोबाइल नंबर, और भी कोई अल्टरनेट मोबाइल नंबर है वो लिख सकते हो।
मेल आईडी आपको लिखना है यहाँ पर दोस्तों, ठीक है ना। आप ज़रूरी नहीं है आपकी, आप किसी भी, आपके पास मेल आईडी नहीं है, आपके परिवारजन किसी की भी आप लिख सकते हो और, और उसी मेल आईडी से आप जो है ये फॉर्म भिजवा सकते हो, ठीक है ना। आप ये मित्र वाले भैया के पास में जाके उसको भी ये चीज़ बता सकते हो, तो वो भी आपका जो ये काम कर देगा, ठीक है ना। लेकिन फॉर्म आपका ऑनलाइन ही भेजना पड़ेगा ईमेल के माध्यम से, ठीक है ना। नहीं तो आपको वहां उपस्थित होकर भेजना है, ना कोई आपको ऑनलाइन सबमिट करना, आपको ईमेल के माध्यम से भेजना पड़ेगा, वो जो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। स्थायी पता लिखना है, गांव का नाम लिखना है, ग्राम पंचायत हो गई आपकी, ठीक है ना, पंचायत समिति का नाम लिखना है, जिला और आधार नंबर और पत्राचार का पता, यानी आपका जो पूरा पता है यहाँ पर, जो भी आपका होम एड्रेस है, करंट एड्रेस जहां पर भी आप रह रहे हो, वो पिन कोड के साथ में आप यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। अब आगे यहाँ पर आप देखोगे शैक्षणिक योग्यता की अगर मैं यहाँ पर बात करना चाहूंगा, शैक्षणिक योग्यता देखिएगा, शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर आप देख सकते हो, आपने कौन सा एग्जाम, उसमें आपका जो है विषय क्या रहा था, कौन से बोर्ड से आपने पास किया, रोल नंबर क्या है, परिणाम क्या रहा था आपका, कुल अंक, प्राप्तांक और प्रतिशत, इस तरीके से आपको लिखना है। भाई स्नातक आपने किए, कौन सी यूनिवर्सिटी से किए, कितने, कि, किस वर्ष में किए, कितने परसेंटेज बने, ये लिख के, और कंप्यूटर वाला कहाँ से किया है, जैसे वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी से किया है, इतने रोल नंबर है, ये चीज है, ये लिख देना आपको उसमें, ठीक है। तकनीकी वाला यहाँ पर बता रखा है, मैंने आपको बता दिया, ये रहा, ठीक है ना। और कोई डिग्री डिप्लोमा हो तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हो, ओके। और यहाँ पर देख सकते हो इसके अंदर दोस्तों सारी चीजें, अगर आपके पास में कोई अनुभव प्रमाण पत्र है, जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपने कोई काम वगैरह कर रखा है, अनुभव है आपके पास में, तो यहाँ पर अनुभव प्रमाण पत्र की प्रति आप संकलित कर सकते हो। जो भी डॉक्यूमेंट है उनकी फोटोकॉपी आपको भेजना है, ना कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भेजना है, ये चीज भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। और अगर आपने कहीं काम किया है, कभी निम्नलिखित के साथ में काम किया है, ग्रामीण विकास पंचायत राज विभाग में, सामाजिक अंकेशन में, गैर संग, सरकारी संगठन में, यहाँ पर अगर कोई काम वगैरह कर रखा आपने तो उसकी डिटेल आप डाल सकते हो, ताकि जो है आपके सिलेक्शन के चांसेस ज्यादा रहेंगे, ठीक है। ये सारा फॉर्म आपको जो है हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगा और इसको भरना है, ठीक है। इसको भर के इसको स्कैन करना है। आपके जो दस्तावेज है, आपके जितने भी दस्तावेज है, जैसे स्नातक की मार्कशीट हो गई, आर एस सी I T का हो गया, सौ रुपए की जो फीस जमा करवा रहे हो वो आप, ये सब ईमेल पे आपको जो है भेजना है। वो ईमेल मैंने आपको बता दिया है और आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। telegram पर भी डाल दूंगा, वेबसाइट के माध्यम से भी पढ़ सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो। बाकी जो इसमें एस सी, एस टी या फीमेल कैंडिडेट है, उनको यहाँ पर आयु सीमा में छूट दी गई है, ठीक है ना। तो आप जो है यहाँ पर बाकी जो कैटेगरी के है वो यहाँ पर सौ रुपये जमा करवा के जो है ये फॉर्म भर सकते हैं एसबीआई बैंक में, ठीक है ना। सारी चीजें समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट है आपका तो कमेंट कर दीजिएगा। और ये एक स्थायी job नहीं है, ये भी आपको ध्यान रखना है, एक साल के लिए, ठीक है ना, एक साल के लिए मानदेय पर आपको रखा जाएगा इसके अंदर, ठीक है ना। हो सकता है एक साल से आगे भी रख लिया जाए, लेकिन फिलहाल इन्होंने बताया एक साल के लिए। आप इसके लिए कहीं पर भी जो है दावा नहीं कर सकते हो, ये जो है विभाग पर निर्भर करता है कितने वर्ष तक आपको रखेंगे। पांच सौ रुपये आपको यहाँ पर दिए जाएंगे, जितने दिन काम करोगे उतने रुपए आपको मिलेंगे, ठीक है। ये जयपुर के अंदर है, अलग अलग जिलों में भी ये वैकेंसी जाती है। फिलहाल जयपुर में है, तो आप यहाँ पर अगर जयपुर में काम करना चाहते हो, किसी भी जिले से हो, तो आप फॉर्म भर सकते हो। सौ पोस्ट इसके अंदर रखी गई है, महिला पुरुष यहाँ पर आवेदन के पात्र रहेंगे, ठीक है दोस्तों।
और इसको विस्तृत रूप से आप पढ़ लेना। जो नरेगा है उसके अंदर ये काम होता है, जैसे कि नरेगा के अंदर क्या क्या कार्य होता है उनका अंकेशन करना होता है, जैसे पंचायत समिति के अंदर जाके, ठीक है ना। और जो गृह, जैसे गृह पंचायत समिति है किसी की, तो उसमें ये job नहीं मिलती है, यानी उसको अलग जगह मिलती है, यानी ये नहीं कि भाई मैं ये मेरी पंचायत समिति में ये काम कर सकता हूँ, नहीं, ठीक है ना। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। बाकी विस्तार से अच्छे से समझा दिया है, ठीक है ना। जिनको नरेगा के अंदर या जिनके माता पिता या कोई भी काम कर रहे हैं, जिनको प्रधानमंत्री आवास योजना का घर मिला हुआ है और भी कोई योजनाओं का लाभ है, तो वो आप भर सकते हो, उनको प्राथमिकता दी जाएगी इसके अंदर, ठीक है ना। और बाकी अगर आपके पास में जितने भी आपने काम कर रखे हैं, कोई भी आपके पास में अनुभव प्रमाण पत्र वगैरह है, सारे आप जो अटैच करके मेल आईडी पर आप भिजवा दीजिएगा, मात्र सौ रुपए है। और दोस्तों बताना चाहता हूँ, अगर आपको सख्त नीड है job की तो ही आप कीजिएगा, अन्यथा क्योंकि अगर आप मतलब किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फिर आप देख सकते हो कि भाई वैकेंसी वगैरह आ रही है तो उसमें आप तैयारी कर सकते हो। बाकी आप चाहते हो कि नहीं सर मुझे तो job चाहिए, मेरे तो आठ दस हज़ार रुपये पंद्रह हज़ार रुपये जो भी है मुझे आवश्यकता है, तो आप कर सकते हो। ये आपके विवेक पे निर्भर करता है, मैंने आपको सारी चीज़ बता दी है। बाकी ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ये यहाँ पर आप देख सकते हो, और इसमें अन्य प्रकार का कोई भी शुल्क आपका नहीं लगेगा। आपके मेल आईडी पर जो भी है या तो सूचना आ जाएगी या आपके वापस जो आपने पता डाला है उस पर जानकारी आ जाएगी सिलेक्शन वगैरह की। बाकी जो भी result वगैरह आएगा इन्फॉर्मेशन हम दे देंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आशा करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। और ऐसी जो job वगैरह है, कई विद्यार्थियों को इनकी सख्त आवश्यकता रहती है, जिन्होंने पढ़ाई छोड़ दी है, बेरोजगार बैठे हैं, ठीक है ना, कुछ कर नहीं पा रहे हैं, तो यहाँ पर ये उनके लिए एक अच्छा अवसर हो सकता है, ठीक है ना। इसे अनुभव भी आप ले सकते हो आगे फ्यूचर के अंदर कोई भी अगर ऐसे प्रमाण पत्र की आवश्यकता पड़े तो यहाँ से आपको मिल सकता है। बाकी जो सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं, जिनके पास समय नहीं है, तो वो आप इसमें जो है आवेदन नहीं भी कर सको तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन खराब है कि भाई नहीं सर मुझे तो जरूरत है, मैं तो पढ़ाई के साथ साथ इसको करना चाहता हूँ, तो आप कर सकते हो। देखो ठीक है दोस्तों, बाकी इसकी शर्तें, सेवा, सारी चीजें इसमें दे रखी है, आराम से पढ़ के अप्लाई कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।